नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा डिस्कशन रहेगा वो uk के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि कहीं पर भी आप एडवर्टाइजिंग देखते हैं Social Media के ऊपर या टीवी चैनल के ऊपर या न्यूज़पेपरों के ऊपर या मैगज़ीन के ऊपर, आज की डेट में मैक्सिमम जो हमारे कंसल्टेंट हैं uk के पीछे हाथ धोकर पड़ गए हैं। कारण क्या है कि काफ़ी लीनियंट हो चुका है uk, धड़ाधड़ वीज़े दे रहा है और कंसल्टेंट भी इजीली मनी अर्न कर रहे हैं। तो हर एक पर्सन का यही दिल करता है कि uk के ऊपर ही कोई ना कोई डिस्कशन चलती रहे, इसके ऊपर ही वीडियो बनाते रहें ताकि लोग इसको देख के और अट्रैक्टिव होते रहें। बट uk ने जब वीज़े देने होते हैं तो धड़ाधड़ देता है, जब उसने वीज़े बंद करने हैं तो ऐसा बंद करता है तो फिर बंदे का ना पाँच पाँच छः छः साल uk का नाम लेने को दिल नहीं करता। जितनी भी uk की पिछली भी हिस्ट्री आप उठा के देख लो, आज से पाँच छः सात साल पहले की उठा, उससे पहले की भी देख लो, जब भी आप अगर देखना चाहते हैं तो आपको एक्चुअली पता चल जाएगा। चलो एनी हो, तो अभी कुछ अपडेट्स हैं उसके बारे में भी बता देते हैं। जो अभी uk गवर्नमेंट ने थोड़े से अपने ये इंटरनेशनल हेल्थ सरचार्ज रिवाइज किए हैं international students के लिए। कमर्शियल बहुत है uk. अभी देखो ये नया जो सरचार्ज लगा दिया है इंटरनेशनल हेल्थ सरचार्ज, इसकी क्या ज़रूरत थी? कोई ऐसी रिक्वायरमेंट किसी भी कंट्री में नहीं पड़ती, एक्सेप्ट कौन सी में, एक्सेप्ट एक कंट्री है कनाडा। कनाडा में भी, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ पर भी ये हेल्थ सरचार्ज लगते हैं। तो यहाँ पर भी उन्होंने पर मंथ जब पर ईयर्स बच्चे को ये लेकर चलो साढ़े चार सौ पाउंड देना पड़ता है, डिपेंड आपके कोर्स के ऊपर है, दो साल का तो उसको मल्टीप्लाई कर लें, तो ये भी एक बर्डन है international students के लिए। इवन इसके अलावा अगर हम वहाँ की uk की एम्बेसी फीसेस के बारे में बात करें तो they are very very commercial. वो एम्बेसी फीसेस के थ्रू ही बड़े पैसे कमाता है, तो वो उसका अंदाज़ा कैसे लगा सकते हैं, वो अभी मैं आपको थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट बताऊंगा। इस डिफ्रेंशिएट से आप इजीली अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या uk कमर्शियल है या नॉन कमर्शियल है। वो कैसे है कि अगर आपने uk का टूरिस्ट वीज़ा कितने मंथ का, सिक्स मंथ का वो टूरिस्ट वीज़ा प्रोवाइड करती है uk गवर्नमेंट। uk का सिक्स मंथ का भी है, आप वीज़ा ले सकते हैं, दो साल का मल्टीपल है, फाइव इयर्स का भी है और टेन इयर्स का भी है। ये उसके पास टूरिस्ट वीज़ाज हैं। तो उन्होंने अपनी फ़ीस रखी हुई है। अगर तो आपने साल का वीज़ा ले, आपने सिक्स मंथ का जो वीज़ा अप्लाई करते हो टेन थाउजेंड मतलब नाइन थाउजेंड समथिंग है, टेन थाउजेंड इंडियन रुपीज़ देने पड़ते हैं। अगर आप वही वीज़ा आपने अपनी दो साल का अप्लाई करना है तो उसके अप्रॉक्स अठतीस हज़ार, थर्टी एट थाउजेंड, चालीस हज़ार रुपया लगता है। तो उसका ड्यूरेशन बढ़ाते रहो। पाँच साल का अप्लाई करना है तो साठ पैंसठ हज़ार रुपया लगता है टूरिस्ट वीज़े का। वो ही अगर आप दस साल का वीज़ा किसका, कनाडा का लेते हैं या यूएसए का लेते हैं, दस हज़ार रुपया सिर्फ लगते हैं। तो इससे ही आप अंदाज़ा लगाओ कितने कमर्शियल हैं। तो इवन स्टूडेंट का आप अपना टूर वीज़ा भी अप्लाई करते हैं uk के लिए, तो उसकी जो एम्बेसी फीस है कितनी है, बत्तीस तैंतीस हज़ार रुपये एम्बेसी फीस फीस ही है। तो यही वीज़ा अगर हम यूएसए या यूएसए या इस कनाडा के साथ कंपेयर करें, कितनी फ़ीस है? बारह चौदह हज़ार रुपया फ़ीस है सारी। किसकी? ये वीज़े की, student visa की। तो इसी चीज़ को हम अगर शेंगन के साथ कंपेयर करते हैं, वहाँ तो फीस ही सात आठ हज़ार है student visa की। इसी तरीके से अगर हम वहाँ पर हम फैमिली रियूनियन केसेस के बारे में डिस्कस करें, जो लोग uk में एज ए फैमिली रियूनियन के थ्रू जाते हैं, जहाँ अपना टायर वन टायर टू जो इंट्रोड्यूस हुआ है इन्वेस्टर वीज़ा, जहाँ टायर वन में जो वर्क परमिट इंट्रोड्यूस है, उनकी फीसेज एक लाख से प्लस हैं, एक लाख तीस हज़ार, डेढ़ लाख, ये ये एम्बेसी फीसेज हैं। इससे आप कंपेयर करें कि व्हाट हाउ मतलब कितने वो कमर्शियल है। तो कनाडा के साथ उसको कंपेयर कर लें या यूएसए के साथ कंपेयर कर लें, उनकी फीसेज ही चाहे वो सेटलमेंट की है पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं मिलेगी। कनाडा की भी अगर आप परमानेंट परमानेंट पीआर डालते हैं अपनी तो पचास हज़ार कनेडा पचास हज़ार इंडियन रुपीज़ लगे, पचास साठ हज़ार इंडियन रुपीज़, मतलब उसमें प्रोसेसिंग फ़ीस है तो लैंडिंग फ़ीस है कनाडा की। तो इसी तरीके से अगर हम इसको शेंगन कंट्री के साथ कंपेयर करते हैं, वहाँ की फ़ीस कितनी है? वहाँ पर बेचारों की दस हज़ार ही फीस है, चाहे फैमिली रियूनियन डालो, चाहे आप वहाँ पे ब्लू कार्ड डालो, कुछ भी डालो बेचारों को, वो उनकी फ़ीस इतनी की दस की आ रही है। तो आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि मतलब कितने कमर्शियल हैं। एनी हो तो अभी uk गवर्नमेंट ट्रांजिशनल पीरियड के अंदर है brexit के, तो बहुत सारी पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस उन्होंने कर दी हुई हैं। अभी चाहे वो eu मेंबर है, चाहे वो एशियंस हैं, उनको सबको इक्वली ट्रीट करेंगे, क्योंकि अगर उन्होंने भी uk में एंट्री लेनी है तो उनको भी उसी सिस्टम को फॉलोअप करना पड़ेगा, उन्हीं रिक्वायरमेंट को फॉलोअप करना पड़ेगा जो एशियन को फुलफ़िल करनी पड़ेगी। तो एक तो ये फेवरेबल है एशियंस के लिए। सेकंड थिंग, अभी जो priti patel जो उनकी secretary है होम डिपार्टमेंट की, वो अभी और इसको आने वाले टाइम में लीनिएट करेगी वहाँ की immigration पॉलिसीज़ को। तो वो कैसे है, ये हम इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र के थ्रू जो लोग अपने एम्प्लॉयज़ को uk में भेजते थे तो उनको बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ को फॉलो करना पड़ता था। उसके अंदर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम थी सैलरी, जो सैलरी स्लैब्स है उसको देखते थे, क्योंकि जितनी सैलरीज दिखाएंगे गवर्नमेंट को मालूम है कि इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र के थ्रू अगर कोई बंदा इंडिया से वहाँ पर ट्रांसफ़र करना है तो जितनी मैक्सिमम सैलरी दिखाएगा तो उतना गवर्नमेंट को टैक्स आएगा, uk गवर्नमेंट को, क्योंकि वो उनकी सैलरी जितने भी ये पॉइंट बेस्ड सिस्टम इंट्रोड्यूस किए हैं टायर टू के अंदर कि पॉइंट लेने पड़ते हैं तब आपकी एलिजिबिलिटी बनती है, लेकिन इंट्रा ट्रांसफ़र कंपनी वहाँ पे ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड पाउंड की सैलरी दिखानी पड़ती है, बट इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र के अंदर और ज़्यादा सैलरीज हैं। उनको मालूम है कि ये सैलरीज पे करेंगे तो उनको रेवेन्यू भी जनरेट होगा, तो उसके ऊपर भी priti patel वर्कआउट कर रही है कि इसको भी लीनिएट किया जाए, इसकी भी सैलरी को रिड्यूस किया जाए और मिनिमम स्लैब्स के अंदर लेकर आया जाए, ताकि और जो इंटरनेशनल बिजनेसमैन हैं इंटर, इंटर इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र के थ्रू uk में आना चाहते हैं तो वो इजीली आ सकें, ताकि उनका और रेवेन्यू वहाँ पर जनरेट हो। ये एक सेकंड अपडेट थी। तो uk में अगर आपने किसी भी टाइप का वीज़ा अप्लाई करना है, पहले भी मैंने बहुत सारी वीडियो डाली हुई uk से रिलेटेड, चाहे वो स्टडी वीज़ा से रिलेटेड थी, चाहे वहाँ की हिस्ट्री के बारे में था, तो आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि देखा देखी हमें भी प्रमोट करनी पड़ती है, क्योंकि लोगों की क्वेरी आती है, लोग पूछते हैं सर हमने भी uk जाना है, तो हम भी फिर कहते हैं कि चलो ठीक है, हम भी इसके ऊपर वीडियो बनाते हैं जो हमारे पास अपडेशंस आती रहती हैं। तो uk में जाने से पहले ये देख लीजिए कि वहाँ पे सेटलमेंट पॉलिसीज़ काफ़ी डिफ़िकल्ट है और वैसा टाइम नहीं है जो आज से आठ या दस साल पहले या पंद्रह साल पहले का था, क्योंकि आज की डेट में काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं। ईज़िली आप पैसा नहीं कमा पाएंगे uk में अगर जाते हैं तो। uk से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है, चाहे आपने टूरिस्ट वीज़ा वहाँ का अप्लाई करना है, चाहे आपने स्टडी वीज़ा वहाँ का अप्लाई करना है, आपकी किसी भी टाइप की कोई क्वेरी है तो Crown Immigration के जितने भी ये नंबर इस स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले हैं वहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.